नमस्कार, मैं रौनक शुक्ला, PrimeNews24 में आपका स्वागत है। खबर उत्तराखंड से है, जहां मुख्यमंत्री श्री त्रिवेन्द्र सिंह रावत ने बुधवार को सचिवालय में कानपुर में प्रस्तावित प्रथम नेशनल गंगा काउंसिल की बैठक से संबंधित राज्य से जुड़े विषयों के संबंध में संबंधित अधिकारियों के साथ चर्चा की। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिए कि प्रदेश में नमागी, नमामि गंगे के तहत संचालित अवशेष कार्यों में तेजी लाई जाए, गंगा एवं उसकी सहायक नदियों पर स्वच्छता का विशेष ध्यान रखा जाए, नालों के टैपिंग की समुचित व्यवस्था की जाए, गंगा के किनारे वृक्षारोपण के लिए औषधीय वृक्षों को प्राथमिकता दी जाए, गंगा के किनारे अतिक्रमण वाले स्थानों को चिन्हित किया जाए, जगजीतपुर, सराय एवं ऋषिकेश में एसटीपी से कितनी भूमि की सिंचाई हो सकेगी इसका पूरा आकलन किया जाए। सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्त उत्तराखंड बनाने के लिए व्यापक स्तर पर जन जागरूकता अभियान चलाया जाए। बैठक में जानकारी देते हुए श्री मुख्यमंत्री ने कहा कि नमामि गंगे के तहत 21 में से 10 योजनाएं पूरी हो चुकी हैं, जबकि 11 वर्तमान में गतिमान हैं। गंगा के किनारे बसे 15 नगरों को प्रतिदिन औसतन 371 मीट्रिक टन कूड़ा उठाया जा रहा है। बैठक में मुख्य सचिव श्री उत्पल कुमार सिंह, सचिव डॉक्टर भूपेंद्र कौर अलख, श्री अरविंद सिंह याकी, अपर सचिव श्री उदयराज सिंह, श्री आलोक शेखर तिवारी जी, श्री विनोद कुमार सुमन एवं संबंधित विभागीय अधिकारी उपस्थित थे। PrimeNews24 के लिए उत्तराखंड ब्यूरो की एक खास रिपोर्ट।